Bollywood के मिस्टर परफेक्ट उर्फ aamir khan की एक्टिंग करियर पर मानो ग्रहण लग गया हो। aamir khan की फिल्में बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह पिट रही हैं, फिर चाहे वो ठग्स ऑफ हिंदुस्तान हो या फिर उनकी ड्रीम पिक्चर लाल सिंह चड्ढा। और अब तो नौबत यहाँ तक आ गई है कि aamir khan को उन्हीं की फिल्मों से बाहर निकाला जा रहा है। हमने आपको अपने पहले वीडियोस में भी बताया था कि किस तरह aamir khan को उन्हीं की स्टारर फिल्म ghajini 2 से बाहर निकाल दिया गया है और साउथ के एक्टर सूर्या को कास्ट करने की बात चल रही है। लेकिन इस बात से आमिर के फैंस अब भड़क उठे हैं। फैंस का कहना है कि aamir khan ने फिल्म गजनी में अपनी एक्टिंग से लेकर लुक्स तक पर काफी ज्यादा मेहनत की थी। हिंदी बेल्ट की गजनी सिर्फ aamir khan की एक्टिंग की वजह से ही हिट हुई थी और फैंस ghajini 2 में भी aamir khan को ही देखना चाहते हैं। हालांकि aamir khan की बातें अब काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल होती हैं। वो अक्सर अपने कमेंट्स के चलते बायकॉट गैंग के बीच फंस जाते हैं। यहाँ तक कि उन पर हिंदू धर्म और हिंदू देवी देवताओं का मजाक बनाने और पाकिस्तान का सपोर्ट करने जैसे आरोप भी लगते रहते हैं। लेकिन फिर भी ghajini 2 को लेकर फैंस की पहली पसंद aamir khan है। वो ghajini 2 में aamir khan को ही देखना पसंद करेंगे। गजनी फिल्म के डायरेक्टर ए आर मुरुगदोस भी ghajini 2 में aamir khan को नहीं लेना चाहते। इस फिल्म को लेकर हमेशा से उनकी पहली पसंद सूर्या हैं, जिनके साथ मुरुगदोस ने साउथ बेल्ट की गजनी बनाई थी और उन्हीं के साथ वो ghajini 2 भी बनाने की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन हिंदी बेल्ट की ghajini 2 में भी डायरेक्टर ए आर मुरुगदोस सूर्या को ही कास्ट करना चाहते हैं, लेकिन इस खबर से फैंस बिल्कुल भी खुश नहीं है। हालांकि मुरुगदोस ने यह ऑफिशियली कंफर्म नहीं किया है कि हिंदी बेल्ट की ghajini 2 में वो aamir khan को कास्ट नहीं करने वाले, लेकिन कहीं ना कहीं उन्होंने ऐसा करने का मन जरूर बना लिया है। साल 2008 में ही फिल्म गजनी को लोगों का खूब प्यार मिला था। ये फिल्म हिंदी सिनेमा की पहली ऐसी फिल्म थी जिसने एक ही बारी में 100 करोड़ से ऊपर की कमाई की थी। करोड़पति संजय सिंघानिया और स्ट्रगलिंग मॉडल कल्पना की लव स्टोरी को लोगों ने खूब पसंद किया था और इस कहानी के दुखद अंत ने लोगों के दिलों में उम्मीद बना दी थी कि एक बार फिर इस कहानी को दिखाया जाएगा जिसमें इस बार हैप्पी एंडिंग देखने को मिलेगी और फैंस इस कहानी में अभी भी aamir khan की मौजूदगी ही चाहते हैं। दोस्तों, आप ghajini 2 में बतौर एक्टर aamir khan को देखना पसंद करेंगे या किसी और एक्टर को, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जिससे हमारी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे।